दोस्तों, आज मैं आपके लिए कान दर्द के लिए बहुत ही ज़बरदस्त Gharelu upchar लेके आई हूँ। ये पूरी तरह से सेफ़ है और इसको करने से आपको पहले दिन ही से पूरा फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे जब भी कोई नई वीडियो डाले तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलें। चलिए बताती हूँ। सबसे पहले देखिए, इसमें जो चीज़ हम यूज़ कर रहे हैं ये है एलोवेरा। एलोवेरा जिसे घृत कुमारी और कई नामों से जाना जाता है। जो एलोवेरा होता है इसे ग्वार पाठा भी कई जगह बोला जाता है। आप लोग इसको किस नाम से बोलते हैं इसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, इससे औरों को भी पता चल सके कि इसको और किन किन नामों से जाना जाता है। तो दोस्तों, एलोवेरा को सबसे पहले जब हम तोड़ते हैं ना तो इसमें येलो जेल होता है, उसको गिरा देना चाहिए। उसके बाद इसको अच्छे से साफ़ करके धुल के पोंछ के उसके बाद देखिए इसके किनारे किनारे पे कांटे होते हैं, इनको निकाल देना है। और इनको निकालने के बाद देखिए कान दर्द के लिए हम कैसे कर सकते हैं उपयोग। इसको निकालेंगे और ऊपरी लेयर देखिए एक तरफ होता है, पीछे की तरफ गूदा होता है, अंदर की तरफ देखिए पतली सी लेयर होती है। तो इसे पतली लेयर को हम देखिए बहुत फाइन से इस तरह से कट कर रहे हैं कि इसमें से गूदा नहीं आ रहा है। बस आपको क्या करना है, एलोवेरा का जो रस होता है ना उसका आपको उपयोग करना है। लेकिन कैसे उपयोग करना है ये भी मैं आपको बता रही हूँ। एलोवेरा के रस को हमें गर्मा के तब कान में यूज़ करना है, कान में डालने के लिए। दोस्तों, जब कान दर्द होता है ना, बहुत तेज़ी से दर्द होता है, उसको हम तत्काल चाहते हैं कि ऐसा कौन सा ड्रॉप मिल जाए या ऐसी कौन सी दवा मिल जाए कि तुरंत कान दर्द में आपको आराम मिले। तो आप इसको एक बार करके देखिए, बहुत ही ज़बरदस्त है और बहुत पुराने ज़माने का ये नुस्खा है दोस्तों जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। देखिए जैसे हमने निकाला ना, इसको आप ले लीजिए गैस पे, इस तरह से इसको सेक लीजिए अलट पलट के, क्योंकि इसको गर्माना है। जब ये गर्म हो जाए ना अच्छे से तब इसका रस निकालेंगे। या तो दूसरा तरीका है, आप इसको पहले से ही इसको कर, निकाल लीजिए इसके जेल को आप किसी बाउल में, उसके बाद आप इसे गर्मा लीजिए। दोनों तरीका जो आपको सही लगे, जिसे आसानी से कर सकते हैं उससे उस तरीके से करेंगे, क्योंकि इसमें हमें जो एलोवेरा का जेल है ना उसे गुनगुना यूज़ करना है, गरम गरम। तो एकदम गर्म नहीं डालेंगे, जब ये गर्म हो जाए ना, थोड़ा सा हल्का सा ठंडा हो जाए तो आप इसको स्क्रैच करके इसके रस को निकाल लीजिए। देखिए इस तरह से इसका रस आसानी से निकल जाता है। जब गर्माते हैं तो इसमें गूदा भी नहीं निकलता, बहुत आसानी से इसका रस हमें निकल जाएगा। तो ये देखिए क्या करें, कान पे जैसे कभी दर्द होता है ना तो नीचे की तरफ ही हमारे कनपट्टी की तरफ वहाँ पे भी दर्द होता है, तो आप ऐसे ऐसे इसी गुनगुने जो आपने इसको सेका ना, ऐसे हल्का गुनगुना रहे तो इससे आप इसको हल्का हल्का मालिश करेंगे तो दर्द में आपको बहुत राहत मिलेगी। और इसका जो रस है, पहले रस को निकाल लीजिए और इसके बाद इस अगर मान लीजिए निकाल रहे हैं रस आपका ठंडा हो गया है बिल्कुल से, तो उसे हल्का सा गुनगुना करना, इतना गुनगुना करिए कि आसानी से आप इसे कान के अंदर इसे डाल सकें। और फिर इसको पहले सिकाई कर लीजिए कनपट्टी के चारों तरफ जहाँ दर्द हो रहा है, इससे बहुत जल्दी आपको रिलीफ मिलता है। ये देखिए रस हम निकाल ले रहे हैं। रस देखिए अब इसको सिकाई करेंगे तो थोड़ी देर में ठंडा हो जाता है। तो इसको क्या करिए, सबसे पहले आप रस निकाल लीजिए जितना आपको डालना है, क्योंकि हमें दो दो बूंद डालना और इसका डालने का जो तरीका होता है ना ये भी बहुत ज़रूरी है जानना।
जैसे मान लीजिए आपके दाहिने कान में दर्द हो रहा है, दाहिने कान में दर्द हो रहा है तो ये जो रस निकल रहा है इसका दो बूंद हल्का गुनगुना आप बाएं कान में डालेंगे। और अगर बाएं साइड में आपके कान में दर्द हो रहा है तो यही चीज़ फार्मूला है, आप जस्ट अपोजिट दाहिने कान में डालेंगे। यानी जिस भी कान में दर्द हो रहा है उसके जस्ट अपोजिट साइड वाले कान में आपको इस, इसको डालना है एलोवेरा के गुनगुने रस को। दोस्तों आप इसको करके देखिए, आप पहले बार में ही डालेंगे आपको दर्द में बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। और इस रस को दिन में दो बार आपको डालना, एक बार सुबह डाल रहे हैं तो फिर आप इसके बाद अगर दर्द ज़्यादा हो रहा है या दर्द अभी कम नहीं हुआ है तो चार घंटे के बाद फिर दोपहर में भी डाल सकते हैं, फिर चार घंटे के बाद रात में डाल सकते हैं। स्टार्टिंग में ऐसे पहले दिन ही दर्द पूरी तरह से ठीक कर देता है। मान लीजिए नहीं ठीक हो रहा तो एक दिन में तीन बार डालिए, उसके बाद आप दूसरे दिन अगर आपको लगे ज़रूरत तो आप दिन में एक बार सुबह के टाइम पे डाल सकते हैं। ऐसे इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बस दो बूंद जितना बताया जा रहा है दो बूंद डालेंगे तो इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होते। ये कान के अंदर के जाके फंगस को भी ख़त्म करता है, दर्द को ख़त्म करता है। तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव चीज़ है एलोवेरा जो घृत कुमारी होता है, इसके कई सारे फ़ायदे होते हैं। तो इसे आप आराम से कान में हल्का गुनगुना करके डालिए। इसको करने से आपके कान का दर्द ठीक हो ही जाएगा, साथ साथ कान के अंदर जो फंगस है, बैक्टीरिया है, उनको भी ये ख़त्म कर देता है। तो दोस्तों आप इस तरह से इसका उपयोग करें और इसको करने के बाद आप देखेंगे अगर आपको इससे रिज़ल्ट मिलता है दोस्तों तो इसे दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिनको इसकी ज़रूरत होती है कि किस तरह से कान दर्द को हम घर बैठे ठीक कर सकते हैं। ये पूरी तरह से Gharelu upchar है और बहुत ही सेफ़ है। इस तरह से आप देखिए किस तरह हम बता रहे हैं ना, इसी तरह से बूंद में करके दो बूंद आपको डालना है। या तो आपके पास ड्रॉपर हो तो ड्रॉपर के हेल्प से आप डाल सकते हैं। देखिए इसमें गूदा वगैरह भी है तो आप चाहें तो इसे छान भी सकते हैं, इसे गूदे वगैरह ना जाए, इसका जो रस है बस हमें रस का उपयोग करना है एलोवेरा का रस को। तो आप इसे छान के स्टेनर से छान सकते हैं या फिर कपड़े में डाल के आप उसको छान सकते हैं, जैसे भी आप छान पाइए आसानी से छान लीजिए। उसके बाद हल्का गुनगुना करके आप इस तरह से डालिए। और इस तरह से कान के चारों तरफ अगर कनपट्टी वगैरह में भी दर्द हो रहा है तो आप हल्के हल्के हाथों से इस तरह से एलोवेरा के रस को लगाएंगे तो इससे भी आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। तो आप इस तरह से इस उपयोग को करके देखिए दोस्तों, आपको इससे बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलने वाला है। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए और चैनल पर अगर नए हैं, पहली बार आए हैं, अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे। और किसी नई टॉपिक पर अगर आपको वीडियो चाहिए तो ज़रूर बताइएगा, हम आपके लिए बना के लेके आएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ, तब तक अपना खूब खूब ख्याल रखें। Thank you, bye bye, take care.